सो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि सर्दियों में ग्रीसलिन को कैसे इस्तेमाल किया जाए जिसके कारण आपकी skin tight, bright and whiten up हो जाए, बहुत ही ज्यादा रेडिएंट हो जाए, एकदम पार्लर वाली facial वाला ग्लो लाने वाला है आज का ये ग्रीसलिन facial. फ्रेंड्स, सर्दियों में हम सभी की स्किन बहुत ज्यादा ड्राई होने लगती है, काली पड़ने लगती है, स्किन की स्मूथनेस एकदम खत्म हो जाती है, स्किन एकदम बेजान डल हो जाती है। और ऐसे में अगर हमें कहीं बाहर जाना पड़े तो हम भी चाहेंगे कि हमारी स्किन ग्लो करे, हम जो भी मेकअप करें वो पैची ना हो, लॉन्ग लास्टिंग रहे। आज का वीडियो बहुत ही ज्यादा कमाल धमाल मचाने वाला है उन लोगों के लिए जिनकी स्किन बहुत ज्यादा ड्राई एंड बेजान हो जाती है। आज की वीडियो में दो चम्मच ग्रीसलिन से हम facial करेंगे और देखेंगे कि किस तरीके से ग्रीसलिन हमारे फेस पर शाइन लाता है, हमारे फेस को फुल टाइम हाइड्रेशन देता है, साथ ही आपके फेस पर जितनी भी मैल है आपकी फेस को डीप क्लींस करता है आज का ये facial. So keep watching. Hi everyone, welcome back to my channel. I am Vibha और मैं इस चैनल पर ब्यूटी से रिलेटेड होम रेमेडीज आप सभी के साथ शेयर करती हूँ जो हमारी स्किन एंड हेल्थ के लिए काफी ज्यादा यूजफुल होते हैं। यदि आप मुझे पहली बार देख रहे हैं या फिर मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं तो please with bell icon channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि फ्यूचर में आप मेरे वीडियोस देख सकें। एंड वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर दीजिएगा। सो, अब हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, facial का फर्स्ट स्टेप करने के लिए मैंने यहाँ लिया है एक क्लीन बाउल, ठीक है, और उसमें मैं दो बड़े चम्मच के करीब ऐड कर दूंगी दही। ये जो दही होगा वो खट्टा दही होगा। अगर आपके पास दही नहीं है तो आप यहाँ मलाई या फिर कच्चे दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब एक चम्मच हम इसमें ऐड करेंगे कॉफ़ी पाउडर। यहाँ मैं दो रुपए का जो कॉफ़ी का पाउच है पूरा ऐड कर लूंगी। फ्रेंड्स, दही हमारे फेस को बहुत अच्छे से क्लींस करने के साथ साथ हमारी स्किन को मॉइस्चराइज भी करती है। कॉफ़ी पाउडर हमारी स्किन को ब्राइटन अप करने के काम आता है। हमारी स्किन पे जितने भी डार्क स्पॉट्स वगैरह होते हैं उन्हें रिमूव कर हमारी स्किन कॉम्प्लेक्शन को काफी ज्यादा फेयर बनाता है। साथ ही हमारी स्किन के जितने भी डार्क स्पॉट्स वगैरह होते हैं, पफीज आइज की जो प्रॉब्लम होती है उन्हें दूर करता है। सो फ्रेंड्स, ग्रीसलिन facial है तो यहाँ मैंने एक चम्मच के करीब ग्रीसलिन भर के इसमें ऐड कर दिया है। और ग्रीसलिन जो होती है वो हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करती है, हमारी स्किन को बहुत अच्छा हाइड्रेशन देती है। विंटर्स में अगर हमारी स्किन बहुत ज्यादा ड्राई, कटी फटी हो जाती है, रूखी बेजान हो जाती है, तो हमें अपनी ग्रीसलिन का यूज अपनी स्किन पर जरूर करना चाहिए। सो फ्रेंड्स, अब इन सारी चीजों को, तीनों चीजों को मैं बहुत अच्छे से मिक्स कर लूंगी और आप चाहें तो इसे विसर की हेल्प से भी अच्छे से फेंट सकते हैं, इसमें कोई भी पार्ट ना रह जाए। सो इस तरीके से आप देख सकते हैं मैंने विसर से किया और इसका एक स्मूथ पेस्ट बन गया है। सो हम फेस की सबसे पहले करेंगे क्लींजिंग एंड स्क्रबिंग। तो एक स्मूथ सा क्लींजर हमारे फेस के लिए बनके तैयार हो है। साथ ही हमारे इस फेस की स्क्रबिंग भी हो जाए। तो यहाँ मैं कुछ ग्रीन टी लीव्स इसमें ऐड कर रही हूँ जो हमारे फेस को बहुत अच्छे से स्क्रब की तरह काम करेगा। हमारे फेस पे जितनी भी काली मैल वगैरह उन्हें डीपली क्लीन कर हमारे फेस पे जो भी व्हाइट हेड, ब्लैक हेड्स की प्रॉब्लम है, डेड सेल्स जो है उन्हें ये रिमूव करेगा। सो, इस तरीके से मैंने इन सारी चीजों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। सो फ्रेंड्स, इस होम रेमेडी से फेस की क्लींजिंग एंड स्क्रबिंग कैसी की जाए, मैं आपको इसे अपने फेस पर अप्लाई करके दिखाती हूँ। सो, इस रेमेडी को मैं अपनी फिंगर की हेल्प से अपने पूरे फेस पर अप्लाई कर लूंगी। फ्रेंड्स, ये रेमेडी हमारे फेस को बहुत अच्छे से डीप क्लींस करता है, हमारे फेस पे जितनी भी इम्प्योरिटीज है, गंदगी है, मैल है, उसे काटता है। यदि आपको ब्लैक हेड्स व्हाइट हेड्स की प्रॉब्लम है तो उसे भी ये रिमूव करता है। फेस पर जितने भी डेड सेल्स हैं उन्हें अच्छे से रिमूव कर आपकी स्किन को हेल्दी बनाता है। साथ ही फ्रेंड्स, इसमें हमने कॉफी ऐड किया जो हमारे फेस के कॉम्प्लेक्शन को काफी ज्यादा ब्राइटन अप, लाइटन अप करता है। दही हमारी स्किन को इतनी अच्छे से मॉइस्चराइज करती है कि अगर सर्दियों में अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेट रहती है, आपकी स्किन पे एकदम ग्लो नहीं रहता, स्किन एकदम बेजान डल सी रहती है, तो ये आपकी स्किन को नई जान देती है, चमक देती है।
एक
सो इस तरीके से आप इस क्रीम को अपने पूरे फेस पर अच्छे से अप्लाई करेंगे, हल्के हाथ से मसाज करेंगे, ठीक है। उसके बाद आप इसे वॉश कर सकते हैं। तो वॉश करने के लिए आप गुनगुने पानी का यहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद आपको किसी भी तरीके का सोप या फेस वॉश यूज करने की जरूरत नहीं है, ये आपके फेस को बहुत अच्छे से डीप क्लीन करने वाला है। सो मैं आपसे मिलती हूँ फेस वॉश करने के बाद। सो फ्रेंड्स, यहाँ मैंने अपने फेस को वॉश कर लिया है और आप देख सकते हो कि मेरी स्किन कितनी ज्यादा क्लीन दिखाई दे रही है। आई थिंक वीडियो में विजिबल ढंग से नहीं हो पा रहा होगा, पर बिलीव मी फ्रेंड्स, मुझे बहुत ही ज्यादा smooth, soft and refresh feel हो रहा है। स्किन इतनी ज्यादा प्लम्पी सी लग रही है ना कि मैं आपको बस बता ही नहीं सकती। सो, आप भी इस वाले स्क्रब कम क्लींजर को एक बार जरूर ट्राई करिएगा। सो, ये हमारा हो गया है फर्स्ट स्टेप कंप्लीट। और जब आप इसको ट्राई करेंगे ना तो एकदम मार्केट वाला जो स्क्रब होता है ना वो वाली फील आपको आने वाली है। सो, चलिए फ्रेंड्स, अब चलते हैं सेकंड स्टेप की ओर। सो, उसके लिए मैंने यहाँ लिया है क्लीन बाउल और अब मैं इसमें ऐड करने जा रही हूँ एक बड़ा चम्मच के करीब एलोवेरा जेल। अगर आपके पास मार्केट वाला है तो आप वो यूज कर सकते हैं, नहीं तो प्लांट वाला भी आप यहाँ यूज कर सकते हैं। फ्रेंड्स, एलोवेरा जेल हमारी स्किन को नमी देता है। अगर हमारी स्किन बहुत ज्यादा ड्राई रहती है, रूखी सूखी बेजान रहती है, तो एक नई शाइन लाता है हमारी स्किन में। साथ ही मैं इसमें ऐड करूंगी एक चम्मच के करीब शहद यानी कि हनी, जो कि हमारी स्किन को बहुत अच्छे से पॉलिश करता है, हमारी स्किन में शाइन लाता है, हमारे फेस की जितनी भी डिहाइड्रेशन होता है उसे दूर कर हमारी स्किन को शाइनी बनाता है। सो, यहाँ विटामिन सी के गुणों से भरपूर जो चीज है वो है नींबू, और उसका मैं यहाँ इस्तेमाल करूंगी। नींबू की मैं फोर से फाइव ड्रॉप्स इस में ऐड करूंगी। ये हमारी स्किन के कॉम्प्लेक्शन को बहुत ज्यादा वाइटन अप करता है, फेस की जितने भी डार्क स्पॉट पिगमेंटेशन उसे दूर करता है।
डार्क है।
साथ ही मैं इसमें ऐड करूंगी गुलाब जल के दो बड़े चम्मच। फ्रेंड्स, ये हमारी स्किन को बहुत ज्यादा रिफ्रेश करता है, हमारी स्किन के पीएच लेवल को मेंटेन रखता है, जिसकी वजह से हमारी स्किन पर पिंक ग्लो आने लगता है और हमारी स्किन एकदम खिली खिली रहती है। साथ ही हमारे ओपन पोर्स की प्रॉब्लम को भी दूर करता है। तो फ्रेंड्स, अब मैं इसमें ऐड करूंगी एक चम्मच भर के ग्रीसलिन, क्योंकि ग्रीसलिन का facial है जो कि हमारी स्किन को बहुत ही ज्यादा शाइनी बनाने वाला है। सो, यहाँ मैंने ग्रीसलिन को ऐड कर लिया है और साथ ही मैं इसमें कुछ केसर की पेटल्स जो है वो ऐड करूंगी। अगर आपके पास केसर नहीं है तो आप यहाँ हल्दी का भी यूज कर सकते हैं।
केसर हमारे स्किन के कॉम्प्लेक्शन को बहुत ज्यादा निखार देता है, हमारी स्किन में शाइन लाता है, फेस पर एक येलोइश ग्लो लेके आता है। और अगर आप हल्दी यूज करते हैं तो हल्दी भी आपके फेस के कॉम्प्लेक्शन को बहुत ज्यादा ब्राइटन अप करती है। अगर आपके फेस पे डार्क स्पॉट्स वगैरह हैं तो उसे भी दूर करती है। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से ये मॉइस्चराइजिंग जेल मैंने रेडी कर लिया है। इन सारी चीजों को मैं बहुत अच्छे से मिक्स कर लूंगी और आप देख सकते हैं कि ये बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। अगर आप इस जेल की कंसिस्टेंसी थोड़ी थिक रखना चाहते हैं तो इसमें आप एलोवेरा की मात्रा थोड़ी और बढ़ा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, इसे फेस पर कैसे अप्लाई करना, चलिए आइए मैं आपको अपने फेस पर अप्लाई करके ये भी दिखा देती हूँ। तो यहाँ इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी लिक्विड फॉर्म में है। सो मैं इसे, अ, रुई की हेल्प से, अ, अपने फेस पर अप्लाई करूंगी। सो यहाँ मैंने थोड़ी सी कॉटन लिया, उसको डिप किया है और उसे अच्छे से निचोड़ दिया है और उसके बाद अपने फेस पर इसे अप्लाई करूंगी। तो इस तरीके से कॉटन की हेल्प से मैं अपने पूरे फेस पर इस मॉइस्चराइजिंग जेल को अप्लाई कर लूंगी। फ्रेंड्स, ये जेल बहुत ही अमेजिंग जेल है, आपके फेस पर इंस्टेंट ग्लो लाने वाली है, फेस की जितनी भी ड्राइनेस, डिहाइड्रेशन है उसे ठीक करने वाली है, आपके फेस पर बहुत ही ज्यादा नमी लाने वाली है। अगर आपकी स्किन बहुत ज्यादा ड्राई, बेजान हो चुकी है और अब आपको नहीं समझ में आता कि फेस पर क्या लगाएं कि जिसकी वजह से आपकी skin smooth, soft and shiny हो जाए, तो ये वाली जेल आप जरूर बनाएं और इसे जरूर ट्राई करें। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से कॉटन बॉल की हेल्प से मैंने पूरे फेस पर जेल ये जो है अप्लाई कर लिया और उसके बाद अपने फिंगर की हेल्प से सर्कुलर मोशन में अपने फेस की मसाज करूंगी, कम से कम 2 से 3 मिनट। फ्रेंड्स, ये जो मसाज होगी बहुत ही लाइट हैंड से होगी, मतलब फेस पर ज्यादा प्रेशर नहीं देना है आपको, और सर्कुलर मोशन में अपवर्ड डायरेक्शन में आप अपने फेस की मसाज करेंगे तो आपके फेस पर धीरे-धीरे आने लगेगा साथ के साथ ग्लो। ये जेल अगर आपकी पफी आई की प्रॉब्लम है तो उसे भी दूर करता है। आईज के नीचे झुर्रियां आने लगी हैं, वहां भी आप इस जेल से मसाज करते हैं तो आपकी जो झुर्रियां हैं वो दूर होने लगेंगी। आपके फेस पर जो भी पिगमेंटेशन के मार्क्स हैं, जो भी डार्क स्पॉट्स हैं, इस जेल की हेल्प से वो दूर होने लगेंगे, आपके फेस पर शाइन आने लगेगी। फ्रेंड्स, जब भी आप फेस की मसाज करेंगे अपनी नेक को बिल्कुल नहीं भूलना है, क्योंकि नेक अलग सी दिखती है, फेस ग्लोइंग दिखता है तो बहुत बुरा लगता है। सो, इसी जेल से आपको अपनी नेक की बहुत अच्छे से मसाज करनी है। सो फ्रेंड्स, यहाँ आप देख सकते हैं कि मैं अपने चीक्स की किस तरीके से, अ, फिंगर को क्रॉस करते हुए मसाज कर रही हूँ। इस तरीके से आप अपने फोरहेड की मसाज करेंगे, आप अपने चिन की मसाज करेंगे, चिक्स बोन की मसाज करेंगे तो आपका फेस काफी ज्यादा हेल्दी रहने वाला है। जो हमारी स्किन एज करने लगती है, हमारे फेस पर झुर्रियां आने लगती हैं, झाइयां पड़ने लगती हैं, इस तरीके से मसाज करेंगे, इस तरीके की जेल बनाने से तो आप इन सारी समस्याओं से छुटकारा पा सकेंगे। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि किस तरीके से मैंने आईब्रोज की मसाज की है एंड जो हमारी रिंग फिंगर होती है उसकी हेल्प से ही मैं अपने अंडर आई वाले, अ, जो सर्कल हो जाते हैं डार्क डार्क, उस जगह मसाज करूंगी, क्योंकि हम सभी फोन्स बहुत ज्यादा देखते हैं, लैपटॉप्स पे भी काम करते हैं, तो जिसकी वजह से हमारी स्किन पे इधर डार्क सर्कल्स आने लगते हैं। सो इस तरीके से आप मसाज करेंगे तो आपके डार्क सर्कल्स भी दूर होंगे, झुर्रियों की प्रॉब्लम भी सॉल्व होगी, ठीक है। उसके बाद आप अपनी चिन की भी, अ, करते हैं मसाज इस तरीके से, तो अगर आपकी डबल चिन की प्रॉब्लम है तो वो भी दूर होगी, आपका फेस काफी हद तक स्लिम दिखने वाला है। सो इस तरीके की मसाज आप जरूर करिएगा। मसाज के स्टेप कुछ ज्यादा हार्ड नहीं है, बहुत ही ईजी से हैं स्टेप्स, आप चाहें तो वीडियो देख के भी साथ के साथ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपकी स्किन बहुत ज्यादा सैगी हो गई है तो आप इस तरीके से अपने फेस की मसाज करिए, आपकी स्किन टाइटन अप होने लगेगी, आपकी स्किन शाइन करने लगेगी। आप इस जेल को अपने हैंड्स पर भी अप्लाई कर सकते हैं, जिससे कि आपके हैंड्स भी बहुत ज्यादा क्लीन एंड फेयर होंगे। सो आप देख सकते हैं कि मैंने इसे फेस पर अच्छे से अप्लाई कर लिया है। उसके बाद आप चाहें तो इसे पांच दस मिनट के लिए अपने फेस पर ऐसे भी छोड़ दीजिए अगर आपकी स्किन बहुत ज्यादा ड्राई रहती है। नहीं तो आप अगर आपके पास टाइम कम है तो आप इसे गुनगुने पानी की हेल्प से भी अपने फेस को क्लीन कर सकते हैं। सो, यहाँ मैंने अपना फेस क्लीन कर लिया है पानी से और किसी भी तरीके का सोप यूज नहीं किया है। सो, आप देख सकते हैं कि मेरी स्किन कितनी ज्यादा खिली खिली सी नजर आ रही है, कितनी स्किन वाइटन अप हो गई है, इंस्टेंट ग्लो आया है फेस पर, इतना ज्यादा स्किन को इसने रिफ्रेश कर दिया है जेल ने। बहुत ही अच्छा facial है friends, Glycerin facial, two step facial है। दो चम्मच ग्रीसलिन का यूज किया है कुछ चीजों के साथ जो कि हमारी स्किन के कॉम्प्लेक्शन को ब्राइटन अप वाइटन अप करने के साथ साथ हमारी स्किन को टाइटनिंग का भी काम करती है। सो फ्रेंड्स, इस वाला ग्लो को अगर आप भी पाना चाहते हैं तो ये ग्रीसलिन टू स्टेप facial को आप भी जरूर ट्राई करिएगा। यकीन मानिए आपके चेहरे पर ये भर भर के ग्लो लाने वाला है, एकदम कमाल धमाल मचाने वाले रिजल्ट हैं। सो अगर आपकी स्किन बहुत ज्यादा ड्राई रहती है, विंटर्स में बेजान रहती है, स्किन बहुत ज्यादा साफ सुथरी नहीं दिखती है, तो ये वाला facial आपके लिए, आप इसे जरूर ट्राई करिएगा। सो आई होप फ्रेंड्स आज का ये वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल एंड यूजफुल रहा होगा। सो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा मेरे मोटिवेशन के लिए। साथ ही चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं, मुझे पहली बार देख रहे हैं तो please with bell icon channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आप मेरे और वीडियोस देख सकें। Thank you for watching.